KargilVijayDiwas के मौके पर मध्यप्रदेश की मोहन यादव सरकार ने अग्निवीरों के लिए बड़ा ऐलान किया है। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने कहा है कि एमपी पुलिस में इन जवानों को आरक्षण दिया जाएगा। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने अपने एक्स हैंडल पर लिखा, KargilVijayDiwas के अवसर पर मध्यप्रदेश सरकार का बड़ा निर्णय, अग्निवीर जवानों को पुलिस एवं सशस्त्र बलों की भर्ती में दिया जाएगा आरक्षण। KargilVijayDiwas की पच्चीसवीं वर्षगांठ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लद्दाख के कारगिल पहुंचे और उन्नीस सौ निन्यानवे की जंग के नायकों को श्रद्धांजलि अर्पित की। उन्होंने पाकिस्तान को कड़ा संदेश देते हुए कहा कि आतंकवादियों के मंसूबे कभी कामयाब नहीं होंगे और पाकिस्तान ने अपने इतिहास से कुछ नहीं सीखा है। सभा के बाद प्रधानमंत्री ने शहीदों के परिजनों से मुलाकात की और शिंकुन ला टनल प्रोजेक्ट का उद्घाटन भी किया। SunilDattatreya ने अपने भाषण के दौरान सरकार की तारीफ करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रशंसा की और इस दौरान पूर्व प्रधानमंत्री JawaharlalNehru का जिक्र किया। नेहरू का नाम सुनते ही विपक्षी सांसदों ने विरोध जताना शुरू कर दिया। विपक्षी सांसदों में से एक को ये कहते हुए सुना गया, ये क्या बोल रहे हैं। इस पर एन सी पी सांसद कहते हैं कि मैंने क्या बोला है। AkshayKumar ने हाल ही में एक इंटरव्यू में उन ट्रोलर्स पर कटाक्ष किया जो उन्हें साल में चार फिल्में करने के लिए आलोचना करते हैं। उन्होंने कहा, मुझे कहते हैं ये चार फिल्में क्यों करता है साल में, इसको एक फिल्म करनी चाहिए। चलो मैं एक पिक्चर कर लेता हूँ, बाकी दिन क्या करूंगा, तेरे घर में आऊं। बेटा याद रखना, भाग्यशाली होते हैं वो लोग जिन्हें काम मिलता है। विदिशा के पठारी में गुरुवार को मध्यप्रदेश अनुसूचित जाति जनजाति अधिकारी एवं कर्मचारी संघ के तहसील अध्यक्ष PurushottamAhirwar के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री के नाम तहसीलदार को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में संघ ने विभिन्न मुद्दों और मांगों को उठाया। मध्यप्रदेश में बारिश का सिलसिला जारी है। भोपाल, सीहोर, विदिशा, गुना सहित अन्य शहरों में आज शुक्रवार सुबह से झमाझम बारिश का दौर जारी है। मौसम विभाग ने प्रदेश के इक्कीस जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। Uttarakhand में भारी बारिश के अलर्ट के बाद प्रदेश भर में बारिश के कारण कई जगह तबाही मची हुई है। Uttarakhand के पहाड़ी इलाकों में बारिश ने अपना कहर दिखाना शुरू कर दिया है। कई जगह लोग फंसे हैं जिनको निकलने के लिए हेलीकॉप्टर का प्रयोग करना पड़ा है। रुद्रप्रयाग में लगभग पचास यात्री पुल टूट जाने के चलते फंस गए थे, जिनको हेलीकॉप्टर की मदद से बाहर निकाला गया। राजधानी दिल्ली के Tughlakabad क्षेत्र के छुड़िया मोहल्ले से एक दर्दनाक घटना सामने आई है, जहां एक घर की छत का मलबा गिरने से दो महीने की मासूम बच्ची की मौत हो गई है, जबकि तीन बच्चे समेत एक ही परिवार के पांच लोग घायल हो गए। हादसा आज शुक्रवार के तड़के तीन बजे सुबह हुआ। उस समय पूरा परिवार गहरी नींद में सो रहा था, तभी अचानक छत का मलबा टूटकर उन पर गिर पड़ा, जिसमें सभी गंभीर रूप से घायल हो गए।
इंडिया WomensAsiaCup दो हज़ार चौबीस भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने एशिया कप की टी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस के फाइनल में जगह बना ली है। हरमनप्रीत कौर की कप्तानी वाली टीम इंडिया ने सेमीफाइनल में शुक्रवार को बांग्लादेश को दस विकेट से हरा दिया। टीम इंडिया ने पहले बॉलिंग और फिर बैटिंग में कमाल दिखाया। स्मृति मंधाना ने नाबाद शतक जड़ा, फिर रेणुका सिंह और राधा यादव ने तीन तीन विकेट झटके। टीम इंडिया सात बार यह खिताब जीत चुकी है। बॉलीवुड कोरियोग्राफर और डायरेक्टर FarahKhan और साजिद खान पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। दरअसल उनकी मां मेनका ईरानी का शुक्रवार छब्बीस जुलाई को मुंबई में निधन हो गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तीस मार खान डायरेक्टर की मां काफी समय से बीमार चल रही थी। उनका पहले मुंबई के नानावटी हॉस्पिटल में इलाज चल रहा था।